आपका हमारे यूटूब में सुख्राज मिशिनरी एंड नानकना मिशिनरी एंड मोल मिशिनरी में आपका सवागत है हमारे बहुत सारे चैनल है आपने जे कर सिस्क्राइब नहीं किया हो तो हमारे चैनल को सिस्क्राइब करते रहो हम नई नई वीडियो जो हमारी आती है आपको नई नई अफडेट आपको मिलते रहेंगे यह दोस्तों मैं आपको एक नया वीजनस जो है यह पेपर नैपकटन वाला जो बीजनस है यह देखिए पेपर नैपकें बन रहे हैं पेपर class बनाने की यह मशीन है यह एक घर की बिजली जो पंखा आपका घर में चलता है लाइट चलता है बल्ब चलता है उसी बिजली में चल जाती है यह मशीन और एक घर के एक रूम में देखो जे इतनी मशीन है एक घर के रूम में जे मशीन चलू हो जाती है जे घर के रूम में आप घर में जे आप बच तेल इसमें रोल लागता है जंबो रोडिश का आते है यह जंबो रोल जो है पच्छास के लोफ मलन सक्तर क्लोह का रोला अормचा यह जह वला इसमें गिवशोगो कर मैच इस्को रईषञ लगा हो वह ए इर से लिगए नहीं का बना है पूरा बेरिंग लगेह नीचे ये देखिए इसमें break भी लगा हुआ है कि कागे फटता नहीं है जितना मती इसको tight कर सकते हो इसकी alignment भी इदर से आगे पीछे कर सकते हो इदर उधर को alignment भी हो जाती है आप इदर उधर paper सीधा करना है इदर उधर से alignment हो जाती है break भी लगा हुआ है इसमें ये बहुत latest technique की machine है नई तकनीक की मशीन है बढ़िया जो लेटस तकनीक है भी यह देखिए यहां से पेपर जाता है इधर से जाके यह इसका प्रिंटिंग जूंट है यह सिंगल प्रिंटिंग जूंट है इसमें प्रिंटिंग इसमें शाही डलती है इसमें जो इसके नेपकन है इसके उपर कोई कोई रेस्टोरेंट का नाम कोई अपना ब्रैंड कोई भी बना सकते हो जो भी ब्रैंड इसके उपर नैपकन के उपर प्रिंटिंग हो जाता है प्रिंटिंग होने के बाद यह देखिए प्रिंटिंग यहां से होएगा यहां से जूंट है यहां से एंबोजिंग हो जाता है इ इसमें चार फोल्ड हो जाते हैं, चार फोल्ड होके, नैपकिन बनके बिल्कुल रेडी होके, ये देखिए, नैपकिन रेडी होके इधर आता है, इधर आके ये इधर कटिंग होता है, पूरा आपने कुछ नहीं करना, आपने बस उदर रोल एक लगा दिया, आटोमेटिक मश मचिन पे अपने काम काम होंता जहाए बस आपने यहां से कटंगी होने के बाद इसको पकड़ना है जिदने पीस है उसको पक ¿क करना? पंज भाफमें में पक्रप teh लगा देते हैं आप इस में जैसे जितनी क्वांटिटी आपने सैटे करना इसमें सोवीड का यांदे इडिनट इसका दो सोवीड का मुझा इसमें लगा हुआ है उसमें पूरा सैटंग आधिस ल्गी कर दि PCC में पूरा सेटंग कर साथे यह का पैकड़ बनना है अपने इसमें सोवीड का सेटिंग कर दिया हैं ऐसे उतने उतने बाद में अपना पेपर उठ जाता है। सहां ऊतनी मार्किंग आ ज जाती। आपने 1.500 सो जितने का भी पैकर बनाना पोट कर बन जाता है। वह्ला बहुत बड़ी है सिस्ट्म है OUT घर में तु publi आटमाक के मुशीन है। में जे मशीन में जो इसकी मशीन की अप पड्रक्शन लगा लगी है उने इसका पड्रक्शन जो है्क डेली दो तो डिलॉऑ प्रसनट प्रक्शन निकल जाती है। एक हार्ड पेपर आता है एक सॉफ्ट पेपर आता है ये रोल जो है जम्बो रोल एक हार्ड पेपर आता है कि सॉफ्ट पेपर आता है हार्ड पेपर थोड़ा सस्ता होता है जो सॉफ्ट पेपर हो थोड़ा महंगा होता है दासरपाय के लोग का फरक होता है मशीन के जे स्टंडर दो साय जाते हैं एक तो सिंगल प्रिंटिंग है सिंगल मोजंग है दूसरी मशीन आती है कि डबल प्रिंटिंग डबल मोजंग भी ले सकते हैं मशीन सिंगल प्रिंटिंग सिंगल मोजंग ज़्यादा लगती है वैसे मार्किट में सिंगल प्रिंटिंग और खुद के मलक बन सकते हो आप आप कोई मलब वेरोजगार हो आपको कुछ भी हो आप पड़क लिखके कुछ नोकरी नहीं मिल रही जौब नहीं मिल रही कि आप यह बीजनस अच्छा खासा बीजनस है यह कर सकते हो इसमें आप बिलकुल कम इन्वेस्टमेंट में आप कौर्मेंट से भी आपको लोन लेना हो आपको कुछी काम है PMEGC स्कीम से PMEG परदानमंतरी रुग्यार जोईना से आपको इसमें लोन भी मिल जाता है और इसमें सबसिटी वगएरा भी मिल जाती है उसकी और आप थोड़े पैसे लगा के थोड़ा पूंजी लगा के आप परत्रवेत्ट कर सकते हैं और इसमें का इसका रॉ मेजर शिटी किसे भी सिटी में बड़े शिटी में इसका रॉम शिटी मिल बन इंडिया में सब्हें जगा इस प्कार रॉमतील मिल जाता है, हमारे पास यह नफकैन वाली मशीन है, टैलेट रोड रोल बनते हैं वह भी मैने पास मिशीन है, किसी भी टाइप का sa requirement है, हमारे पास हार टाइप की सब्सक्राइब कर सकते हो इसमें जो है अपका प्रेंडिंग बना सकते हो इसमें जो है यह अपका रेस्टोरेंट में सेल हो जाता है होल सेलर होते हैं और पर आगे सेल करते हैं जा रेस्टोरेंट है और बहुत सारे जैसे मेरेज बेलस हैं ऐसे हर जगा पर हर जगा जूज होने वाली हर गर में जूज होने वाली अटम है हर गर में रखे होते हैं हर गर में जूज ह टीशु पर रखें होते हैं हर जगह पर ये टीशु पर गुंज रुज़ होता हि स्थ म्मम कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 की नौलेज जो है मिलती रहेगी आपको ठैंक यू आपका धन्यवाद दोस्तो आपको इस बिजने से जोड़ी कोई भी इंप्रमेशन चाहिए तो आप हमसे कमेंट करके लिए पूर सकते हैं दोस्तो इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ कि आपके वीडियो जोरू पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक हो शेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहने बिजनेस आडियास पूचे सबसे पहले आपके पास